जहां Bansal News की खबर का बड़ा असर हुआ है। रेत के अवैध डंपिंग यार्ड में खनिज और पुलिस टीम ने छापामार कार्रवाई की। भारी मात्रा में अवैध रेत का भंडारण यहां पर किया जा रहा है। तो खबर दिखाई गई थी Bansal News पर प्रमुखता के साथ और इस खबर दिखाए जाने के अठारह घंटे के अंदर ही ये कार्रवाई की गई है। खनिज और पुलिस टीम ने छापामार कार्रवाई की। अवैध डंपिंग यार्डों से अवैध परिवहन की खबर दिखाई गई थी। लिंगिया डी, मधुबन, मोपका समेत कई जगहों में ये रेत डंप की जा रही थी, अवैध रेत का भंडारण किया जा रहा था, जिस खबर को Bansal News ने प्रमुखता के साथ दिखाया और उसके बाद देखिए जिम्मेदारों की नींद टूटी और कार्रवाई की गई। जानकारी हम लेंगे, संवाददाता उमेश मौर्य फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। उमेश, Bansal News ने इस खबर को प्रमुखता के साथ दिखाया था और उसके बाद जिम्मेदारों की नींद टूटी, मौके पर पहुंची और कार्रवाई लगातार जारी है।
देखिए, Bansal News ने इस खबर को प्राथमिकता से उठाया था क्योंकि लगातार ये शिकायतें मिल रही थी कि जिले में अवैध डंपिंग का खेल चल रहा है और अवैध डंपिंग की वजह से जो रेत है वो जो उपभोक्ता है उनको बढ़े हुए दामों पे रेत मुहैया हो रही थी। जो रेत छह सौ से आठ सौ रुपए ट्रैक्टर मिलता था वो तीन हजार के पार हो चुका था। लिहाजा ये शिकायतें लगातार खनिज विभाग और जिम्मेदार अधिकारियों को दी जा रही थी, उसके बाद भी कार्रवाई नहीं हो रही थी। लिहाजा Bansal News ने जमीनी स्तर पर जाकर उस पूरे खबर को दिखाया और वहां पर पूरी स्थिति को दिखाया, जैसे कि मधुबन, मोपका और जो लिंगियाडीह का जो इलाका, वहां पर डंपिंग किए गए जो यार्ड है रेत के, वहां पर जाकर प्राथमिकता से उस खबर को उठाया और देखा कि वहां पर बड़ी पैमाने पर रेत का, का जखीरा है। लिहाजा इस खबर को दिखाए जाने के बाद अधिकारी नींद से जागे और तत्काल आज सुबह से ही ताबड़तोड़ कार्रवाई शुरू हो गई है। पुलिस विभाग और जिला प्रशासन और खनिज विभाग की टीम, संयुक्त टीम ये ताबड़तोड़ कार्रवाई कर रही है। अब तक यहाँ पर डेढ़ सौ से ज्यादा हाईवा जो जो रेत है वो यहाँ पर जब्त किए जा चुके हैं। वहीं पचास लोगों को पेनाल्टी के लिए भी कार्रवाई की गई है, पचास लोग पेनाल्टी भर रहे हैं। वहीं और भी लगातार ये जो कार्रवाई है वो जारी है और ये बताया जा रहा है कि जिले में जो अलग अलग क्षेत्र हैं, चाहे शहरी हो चाहे ग्रामीण, वहां पर भी रेत डंपिंग की गई है। वहां पर यार्डों में भी ये छापामार कार्रवाई जारी रहेगी। यहाँ से अभी जस्ट कुछ ही देर में मधुबन ये पहुंचने वाले हैं, वहां पर भी ये छापामार कार्रवाई की जाएगी। और लगातार जो देखा जा रहा है कि बढ़े हुए कीमतों में रेत मुहैया हो रही है लोगों को, कहीं ना कहीं उसका भार उनके जेब में पड़ रहा था। लिहाजा इसे देखते हुए जिला प्रशासन ने एक्शन लिया है और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी ये कहा है कि जहां भी अवैध खनन और डंपिंग की जा रही है उस पर तत्काल कार्रवाई की जाए। लिहाजा मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद ताबड़तोड़ कार्रवाई शुरू हो गई है। जया।
बिल्कुल, लेकिन उम्मीद है कि जो अधिकारियों की एक्शन जो दिखाई दे रहा है वो उसी तरह लगातार जारी रहेगा और कार्रवाई इसी तरह चलती रहेगी। फिलहाल धन्यवाद उमेश जानकारी साझा करने के लिए।